Friends, welcome to Student Pedia, आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BACLEOR of education यानी b.ed के बारे में। अंडर ग्रेजुएट प्रोफेशनल कोर्स है, ठीक है ये। और बतला दें ये जो है काफ़ी डिमांडेड है अभी, क्योंकि आप देखेंगे सबसे ज़्यादा जो अभी कुछ दिनों में हाल में देखा जाए तो जो है जॉब अपॉर्चुनिटी टीचिंग्स लाइन में है। और जो है आप ऐसे टीचर जो है प्रोफेशन देखते हैं तो b.ed जो है बहुत आपके लिए ज़रूरी हो जाता है। b.ed के में जो है इस पर आज हम introduction देखेंगे, b.ed kya hai, जनरल इन्फॉर्मेशन देखेंगे इसके बारे में। और मैं बतला दूं इस वीडियो को पूरा देखिए, एक अच्छे बेसिक अंडरस्टैंडिंग जो है आपकी b.ed के वो आ जाएगी इस वीडियो को देखने के बाद। और बतला दूं ये जो है पहला वीडियो है, इसके बाद जो है मैं सीरीज में वीडियो लाऊंगा, बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं, सब कुछ जो है आपको हंड्रेड परसेंट इन्फॉर्मेशन दूंगा b.ed से रिलेटेड जितने भी इन्फॉर्मेशन है। तो चलिए बात करते हैं b.ed kya hai. तो b.ed जो है आप जान रहे हैं प्रोफेशनल कोर्स है, आफ्टर ग्रेजुएशन आप जो है इसे ले सकते हैं। पर और बतला दूं यहाँ पर जो है इंटीग्रेटेड कोर्सेज भी कर सकते हैं साथ में। जैसे यहाँ कुछ ही दिन बहुत कमी अभी कॉलेजेस है, पर बहुत सारे कॉलेजों ने ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया है यहाँ इंटीग्रेटेड कोर्स कराना, B A plus B Ed, B S C plus B Ed और बी कॉम प्लस b.ed. यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि इंटीग्रेटेड कोर्स जो है डिमांडेड भी बढ़ रही है एक साल, क्योंकि आपका इसमें बच जाता है तो बहुत लोग इसकी तरफ जाते हैं। और बहुत लोगों को पता नहीं होता कि b.ed करे या नहीं करे, ग्रेजुएशन में जाकर सोचते हैं तो वो जो है लेते हैं B A after B A, graduation के बाद जो है b.ed कर लेते हैं। बहुत लोग मास्टर्स के बाद भी करते हैं b.ed. तो ये जो है आप कभी भी कर सकते हैं, b.ed की कोई एज लिमिट है नहीं, पर आपको टीचिंग प्रोफेशन में जाना है तो आप जाकर जो है यहाँ पर b.ed कर लीजिए, आपको बहुत ज़्यादा ये अपर हैंड आप रहने वाले हैं। b.ed यहाँ पर आपको सोच रहे होंगे किसे पढ़ाने को मिलता है b.ed करने के बाद। तो अगर आप जो है पहला यहाँ b.ed नॉर्मली ग्रेजुएशन के बाद करते हैं या ग्रेजुएशन के साथ करते हैं तो आपको जो है यहाँ, यहाँ मिडिल स्कूल और जो है यहाँ पर जो है क्लास वन से एट समझ लीजिए आपको पढ़ाने को मिलेगा। जो है हाई स्कूल के लिए आपकी मास्टर डिग्री होनी चाहिए, UG आप जो है UG पीजी पीजी जो है पोस्ट ग्रेजुएशन आपके पास होना चाहिए डिग्री। उसके बाद जो है आप यहाँ पर जो है हाई स्कूल वालों को भी पढ़ा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिए आपको कुछ बता दिया गया है b.ed kya hai. Teaching has always been one of the most popular career choice among the students. ये जो है बहुत सही बात यहाँ लिखी हुई है। काफ़ी लोग जाते हैं, आप देखेंगे ह्यूमैनिटीज़ में तो बहुत ज़्यादा है और बाद में जो है नॉर्मल डिग्री लेते चले जाते हैं और आखिर में वही करते हैं, टीचिंग लाइन में चले जाते हैं। तो कंपटीशन भी एक तरह से बढ़ा है, कंपटीशन भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है कुछ सालों में। इसलिए आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि सही से एक जो है माइंड बना लिया जाए, जान लिया जाए क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको देखिए, यहाँ पर जो है आपको टीचर बनने के लिए जो है यहाँ पर ये कोर्स प्रोवाइड की जाती है। Pre nursery, nursery, primary, secondary and senior secondary levels तक जो है आप पढ़ा सकते हैं स्कूल और बिकम अ प्रोफेसर और at the college university level, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये जो है आपको वेरियस एग्जामिनेशन क्वालिफाई करना होगा इसके लिए। b.ed जो है आपको एक मीडियम है बस, उसके बाद आप टीचिंग की तरफ जो है अच्छे से जा सकते हैं। पर इससे पहले आपको जो है उसके बाद जॉब के लिए, गवर्नमेंट जॉब के लिए बहुत सारे जो है एग्जामिनेशन कंडक्ट कराए जाते हैं, उनको क्वालिफाई करना होता है। तो यहाँ पर देखिए आप जो है सिंपली b.ed के बाद जो है आप एलिजिबल हो जाएंगे दो एग्ज़ाम्स के लिए यहाँ। और जो है बहुत सारे प्राइवेट जो है यहाँ संस्था वो भी एग्ज़ाम कराती है, पर जो है आप स्टेट जो है state level teaching eligibility test होता है आपका, ठीक है। तो इस पे जो है क्वाली यहाँ पर जो है एलिजिबल हो जाते हैं आप। स्टेट में जितने भी स्टेट स्कूल्स हैं जिन्हें स्टेट गवर्नमेंट फंड करती हैं उस पर एलिजिबल हो जाते हैं। और दूसरा होता है सेंट्रल एलिजिबिलिटी टेस्ट, ठीक है, जिसे जो है सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो यहाँ पर फंड करती है। आप देखेंगे दो तरह के स्कूल्स होते हैं और तीन तरह यहाँ गवर्नमेंट में बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तो यहाँ पर जो है स्टेट गवर्नमेंट स्कूल्स होंगे, एक जो है सेंट्रल गवर्नमेंट स्कूल्स होंगे। सेंट्रल वाले को सेंट्रल गवर्नमेंट फंड देती हैं और स्टेट वाले को स्टेट गवर्नमेंट। और प्राइवेट जो है प्राइवेट बहुत सारे आपको दिख जाएंगे, बहुत सारे जैसे डीएवी वगैरह देख लेंगे आप, ठीक है। इसमें जो है प्राइवेट है, ये प्राइवेट में जो है प्राइवेट में यहाँ आप जानते ही होंगे कौन फंड करते हैं। यहाँ पर प्राइवेट एक इंस्टीट्यूशन यहाँ पर जो है उनका ऑर्गेनाइजेशन होता है खुद का, तो वो डील करते हैं वेरियस एग्जामिनेशन वगैरह के, तो उनमें भी सेम यहाँ पर देखने को मिलता है एलिजिबिलिटी वगैरह, थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है सब पे। तो यहाँ आपको जान लेना है कि आप जो है एलिजिबल होंगे b.ed के बाद ही उस एग्जामिनेशन में। उसके बाद आप यहाँ पर हाई जो है सेकेंडरी स्कूल्स को पढ़ाना चाहते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर जो है हाई स्कूल्स को पढ़ाना चाहते हैं तो आपके पास जो है UG की डिग्री होनी चाहिए। UG कर लेते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन कर लेते हैं, ठीक है, मास्टर्स की डिग्री होनी चाहिए। तो मास्टर्स करने के बाद जो है आप हाई स्कूल्स को पढ़ा पाएंगे, अगर नहीं है तो सिंपली b.ed और ग्रेजुएशन है तो आप जो है लोअर मिडिल स्कूल को पढ़ा सकते हैं। और उसके बाद जो है अगर आप टीचर जाना चाहते हैं कॉलेज वगैरह में तो उसके लिए जो है आपको नेट क्वालिफाई करना होगा। नेट क्वालिफाई करने के बाद जो है आप वहाँ वेरियस पीएचडी कीजिए। पीएचडी करने के बाद जो है आपको जो है मेरिट के बेसिस पे सिलेक्शन हो जाता है। आप एग्जामिनेशन बहुत कम ही देखने को मिलता है उस पर, पर वहाँ भी b.ed की डिग्री है तो आपका अपर हैंड होगा, ठीक है। जैसे कोई किन यहाँ पर जो है पीएचडी करते हैं आप, ठीक है, डॉक्टर की डिग्री ले लेते हैं नेट क्वालिफाई करने के बाद, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो है जब आपका सिलेक्शन होगा, मेरिट बनेगी, तो आपके पास b.ed की डिग्री होगी तो आपका जो है वो ज़्यादा चांसेस है वहाँ पढ़ाने को मिलने के लिए जहाँ आप लेना चाहते हैं। अगर किसी के पास जो है आपका जो कॉम्पिटिटिव है उनके पास b.ed की डिग्री नहीं है तो, तो आपका अपर हैंड हमेशा रहने वाला है। तो इस चलते भी b.ed की हो सकती है बहुत ज़्यादा डिमांड है। और यहाँ बतला दूँ b.ed जो है वेरियस आपको कॉलेजेस वगैरह हैं सबकी बना देंगे, कौन से सेंट्रल कोई यूनिवर्सिटीज़ में सबसे अच्छा कोर्सेस है, स्टेट यूनिवर्सिटी में है, कौन से कॉलेजेस अच्छे हैं, प्राइवेट कॉलेजेस है, तो बहुत सारे कॉलेजेस है, सबको कवर करने की कोशिश करेंगे जो फेमस है, ठीक है। और आप सजेस्ट करेंगे तो उस पर भी बनाएंगे वीडियो। तो यहाँ पर देखिए ये जो फ़ी रहता है आपका नॉर्मली हाई रहता है, गवर्नमेंट वाले पे कम रहता है, बहुत सारे सेमी गवर्नमेंट भी आपको दिख जाएंगे, उसमें भी नॉर्मल एवरेज आपकी फ़ी रहती है। तो यहाँ बता दिया गया है अभी बीस हज़ार से एक लाख रुपए अप्रोक्स आपका जो रहता है वाला है फ़ी। एलिजिबिलिटी बतला दें तो आप जो है ग्रेजुएट होते हैं किसी भी कोर्स में, और साथ में अब तो ट्वेल्थ भी हो गया, ट्वेल्थ भी पास करते हैं सिक्सटी फर्स्ट डिवीजन से या फिफ्टी फाइव फिफ्टी से, तो आप जो है b.ed जो कर सकते हैं, B A plus B Ed integrated course, B S C plus B Ed. और अगर ग्रेजुएशन करने के बाद करते हैं तो यहाँ पर एग्रीगेट बतला दिया गया है 50 से 55 परसेंट आपके पास होने चाहिए। 55 प्लस आपके रहते हैं तो ईजिली आप जो है किसी भी कॉलेज में एलिजिबल हैं एंट्रेंस देने के लिए या एडमिशन के लिए। प्राइवेट पे जो है डायरेक्ट एडमिशन बहुत सारे कॉलेजेस पे हो जाता है आपका, बहुत सारे पे एंट्रेंस होगा जो गवर्नमेंट है। और उससे पहले जो है देखिए यहाँ पर जो है आपको एग्ज़ाम स्टेट वाइज एग्जामिनेशन यहाँ पर होता है, ठीक है। स्टेट में हर स्टेट में अपना एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जाता है बिफोर द एग्जाम एडमिशन, ठीक है। उसी के बाद आप काउंसलिंग वगैरह में बैठ सकते हैं, सब जो है पार्ट होता है तो वो आपको देना होगा। <clears throat> तो उस पर बात करेंगे बात पे। यहाँ पहले आप जान लीजिए एलिजिबिलिटी आपकी है जो 55 परसेंट रहने चाहिए। बहुत सारे यहाँ पर जो है अलग अलग, जैसे स्टेट में अलग कॉलेजेस होंगे, जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है वो थोड़े अलग है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी से अलग है, तो इसमें सबका जो है अप्रोक्स ले लिया गया है फिफ्टी से फिफ्टी फाइव, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है आपको। b.ed की एज लिमिट है क्या यहाँ पर, तो बता दें नहीं, कोई एज लिमिट नहीं है, आप जो है फिफ्टी में भी कर सकते हैं ये कोर्स। पर जो है मिनिमम एज लिमिट यहाँ पर बता दिया गया है नाइनटीन ईयर आप ओल्ड होने चाहिए। और यहाँ पर कुछ स्किल आपके हैं, अगर ये है तो बहुत अच्छी बात है, आप जो है टीचिंग लाइन के लिए ही बने हैं, टीचर्स के लिए ही बने हैं, ठीक है। तो फिर भी अगर नहीं है तो बतला दूँ, स्किल जो है डेवलप हो जाता है वक्त के साथ। तो यहाँ पर जो है आपके पास होने चाहिए गुड कम्युनिकेशन स्किल्स, कॉन्फिडेंस, आपके पास जो है गुड ऑर्गेनाइजेशनल स्किल होने चाहिए, क्रिटिकल थिंकिंग एबिलिटी होनी चाहिए, पेशेंस, एम्पैथी, क्विक लर्नर होने चाहिए आप। तो ये जो है कुछ क्वालिटीज़ है टीचर की, जो है मैं मानता हूँ बहुत कम ही लोगों के पास ये जो है क्वालिटीज़ रहती हैं, पर कोशिश कीजिए इन्हें डेवलप करने की, ठीक है, ताकि आपको जो है अच्छा हो उस लाइन में जाए तो जहाँ आपको जो है अच्छे से आप कर सकते हैं कुछ यहाँ ये सब क्वालिटी के साथ। तो बतला दें यहाँ पर जो है मैं ये पहली वीडियो बना रहा था, इस पर आपको एक्सप्लेन कर रहा था b.ed kya hai सिंपली। तो b.ed के लिए आपको जो है एक आइडिया हो गया होगा b.ed kya hai. पर बतला दूँ बहुत सारे वीडियोस अभी बहुत सारी जानकारियाँ देना बाकी हैं, तो चैनल के साथ कनेक्ट रहिएगा, आपको बहुत जल्द प्रोवाइड करूँगा सब कुछ, जिससे आपको जो है एक फुल आइडिया हो जाए b.ed के बारे में। आप जो है b.ed करने के बाद क्या-क्या कर सकते हैं और आपके पास क्या-क्या स्कोप्स है b.ed के बाद, सब कुछ बतलाऊंगा। Thanks for watching, best of luck.